नमस्कार, मैं doctor Gopal Lohia, homeopath, acupuncturist and Bach flower therapist. का सब्जेक्ट है Bachflower के कॉम्बिनेशंस। मतलब जिन लोगों को Bachflower का बहुत डिटेल नॉलेज नहीं है और पढ़ाई भी नहीं है उन लोगों का, उनको डायरेक्ट Bachflower के कुछ कॉम्बिनेशंस यूज़ करते आना चाहिए, इसलिए आज का वीडियो बना रहा हूँ। इसमें आज मैं देने वाला हूँ आपको चार कॉम्बिनेशंस और उनके डिटेल्स। पहला है थकान के लिए, दूसरा है एंग्जाइटी इन मदर्स, तीसरा है high blood pressure and fourth वाला बहुत इम्पोर्टेंट है, बालों को काला कैसे करें या how to stop greying of hairs. तो शुरू करते हैं। पहला जो कॉम्बिनेशन है वो टॉनिक है, Bachflower tonic. उसमें oak, olive, hornbeam and centaury, ये चार मेडिसिन्स है। थकान हमें बहुत कारणों से आती है, बीमारी से आती है या फिर विटामिन डेफिशिएंसी से आती है। बीमारी ठीक होती ही थकान चली जाती है। अगर डेफिशिएंसी है विटामिन्स की तो विटामिन लेने के बाद चली जाती है। अगर थकान ये सब करके भी नहीं जा रही है तो हो सकता है वो मन की थकान हो और उसके लिए आपको Bachflower ही लेना पड़ेगा। तो आइए देखते हैं ये कॉम्बिनेशन का पहला मेडिसिन Oak. Oak ऐसा है कि कितनी भी प्रतिकूल परिस्थिति रहे आपके जीवन में, वो काम करते ही रहता है, वो थकता नहीं कभी भी, कभी भी निगेटिव नहीं सोचता है, बस करते रहता है। तो ये आदमी को एक पक्की स्ट्रेंथ देता है, मजबूत स्ट्रेंथ देता है। और दूसरा मेडिसिन है ऑलिव। जब बहुत काम करने के बाद में शरीर थक जाता है तो उसे ऑलिव स्ट्रेंथ देता है। तीसरा मेडिसिन है Centaury. Centaury का अभी एक वीडियो बनाया था मैंने, ये नहीं नहीं बोल सकता है किसी को और सब लोग इन्हें काम बोलते ही रहते हैं, तू बेटा ये कर ले, तू वो कर ले, तू फलाना कर ले, और दिन रात काम करते करते वो थक भी जाते हैं और उनको मन में तकलीफ भी होती है कि क्यों नहीं बोलता हूँ मैं इन लोगों को, मुझे ज़रूरत ही नहीं है काम करने की, मुझे नहीं बोल देना चाहिए। तो ये मेंटल स्ट्रेंथ देती है ताकि वो नहीं भी बोल सके। और फाइनल मेडिसिन है हॉर्नबीम। हॉर्नबीम ये मेंटल स्ट्रेस के लिए बहुत अच्छा मेडिसिन है। जैसे कुछ काम अगर आ गया हमारे सामने, जैसे कोई गेस्ट आने वाले हैं घर में, तो अगर आपको लगता हो कि बाप रे इतने गेस्ट आ रहे, मैं कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, और जब एक्चुअल में गेस्ट आते हैं तो अच्छे से आप करके निकल जाते हो। तो मन की स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए हॉर्नबीम है। तो दोस्तों ये कॉम्बिनेशन में चार दवाइयाँ आपने देख ली, Oak, ऑलिव, Centaury, हॉर्नबीम। इनका मिक्सचर करके आठ आठ ड्रॉप्स दिन में दो बार तीन बार महीना दो महीना ले लेंगे तो आप पहले जैसे एकदम एनर्जेटिक हो जाएंगे। देखते दूसरा कॉम्बिनेशन, anxious mothers. मदर कोई भी हो वो एंक्शियस ही होती है अपने बच्चों के लिए, अपने फैमिली के लिए। ये ग्रुप में तीन मेडिसिन है, Redchestnut, वॉलनट, चिकोरी। और अगर आपको लगता है कि और भी कोई इमोशंस है तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। Redchestnut को क्या होता है कि दूसरे की बड़ी फिक्र होती है, दूसरे की बड़ी चिंता होती है, दिन रात दूसरे की चिंता में ही वो लगे होते हैं। और दूसरा मेडिसिन है इसमें वॉलनट। वॉलनट ऐसा है कि आ, कोई भी टेंशन वाली स्थिति रहे या कोई भी ऐसा माहौल बन जाए तो उसमें वॉलनट थोड़ा सपोर्ट देता है कि थोड़ा लेट हो रहा है, बच्चे को कुछ हुआ रहेगा, आ जाएगा, हो जाएगा, मतलब सपोर्ट का काम करता है वॉलनट। और तीसरा मेडिसिन है चिकोरी। चिकोरी को कैसा है कि उसको मैं मेरा उनको बड़ी चिंता रहती है, उनको खुद का बड़ा दिखते रहता है और दूसरे की भी बड़ी चिंता रहती है उनको कि अरे यार मेरा बच्चा अभी तक नहीं आया, इसको कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा, मतलब इस टाइप की चिंता उनको होती है कि भाई सामने वाले को तो ठीक है लेकिन मुझे को उसको कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा, ये चिंता उनको थोड़ी ज़्यादा होती है। तो ये तीनों दवाइयों को मिक्स करके छः छः ड्रॉप्स दिन में दो बार तीन बार अगर देते हैं आप ऐसी मदर्स को तो थोड़े दिन में ही वो एकदम डेयर डेविल हो जाती है कि ठीक है भाई लेट हो रहा है आ जाएगा, निगेटिव नहीं सोचेंगे वो। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन है high blood pressure वाला। इसमें मेडिसिन्स है Centaury, Redchestnut, walnut, impatiens and vervain. High blood pressure वाली समस्या बहुत आम हो गई है, हर किसी को आजकल high blood pressure हो जाता है। It is due to hurry worry and curry. इसका भी एक स्पेशल वीडियो मैंने बनाया है, लेकिन यहाँ मैं चूँकि कॉम्बिनेशन दे रहा हूँ इसलिए high blood pressure के डिटेल्स में नहीं जाऊँगा। तो इसका पहला मेडिसिन है Centaury. Centaury को ऐसा रहता है कि सब लोग उसको यूज़ कर लेते हैं और इसकी बड़ी उनको तकलीफ़ होती है, रात रात भर वो सो नहीं पाते, बाद में सोचते रहते हैं कि क्यों मैंने उनको जवाब नहीं दिया, क्यों मैंने उनका सुन के लिया। ये तकलीफ़ की वजह से भी उसका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। दूसरा दवाई है Redchestnut. Redchestnut अभी हमने देखा कि दूसरों की केयर करते करते इनकी भी बॉडी थक जाती है, इनका भी टेंशन बढ़ जाता है। और बाद में का दवाई है वॉलनट। वॉलनट इसलिए कि कभी कभी ब्लड प्रेशर हेरेडिटरी भी आता है, माँ बाप से भी आते रहता है, तो वॉलनट इसमें लिंक ब्रेकिंग का काम करता है। जो पुरखों से आया हुआ आपने अगर ले लिया तो लिंक ब्रेक हो जाएगी, आपने ले लिया है तो आपके बाद में जो जनरेशन है उसमें ट्रांसफ़र नहीं होगा। तो ये हर एक को लेना चाहिए। फिर चौथा मेडिसिन है इम्पेशंस। आजकल आप कहीं पे भी बाहर निकलो, सब लोग एकदम गड़बड़ में रहते, जल्दी जाना है, सबको जल्दी जाना है। भाई जल्दी जाके करेगा क्या ये नहीं मालूम, बस निकलना है यहाँ से, जल्दी पहुँचना है। गाड़ी भी चलाएंगे तो बहुत तेज़ तेज़ चलाएंगे, फास्ट फास्ट चलाएंगे, हॉर्न बजाएंगे कंटिन्यू, तो इससे टेंशन बढ़ जाता है। टेंशन बढ़ने से ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है। और नेक्स्ट मेडिसिन है वर्वेन। वर्वेन के व्यक्ति में तो बहुत उत्साही होते हैं, उनको बहुत कुछ काम करना रहता है और बहुत सर पे ले भी लेते हैं वो, और बाद में इसका लोड आ जाता है उनके ऊपर, फिर उनका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो दोस्तों ये पांचों दवाइयाँ एक साथ में मिक्स कर लीजिए और दस दस बूंद दिन में दो बार तीन बार जैसी भी ज़रूरत पड़ती है आपको ये आप लेते रहिए। एक बात का ध्यान रहे कि ये कॉम्बिनेशन ले रहे इसका मतलब ये नहीं कि ये बीपी का मेडिसिन है, ये आपको सिर्फ हेल्प करेगा। जो आपकी मेन मेडिसिन है बीपी की जो भी टैबलेट है, इसका डोज मिनिमम रखने में ये आपको मदद करेगा। और हो सकता है over the period of time आपका ब्लड प्रेशर जा भी सकता है, लेकिन ये सब आप जो भी प्रयोग करेंगे डॉक्टर की सलाह से ही करना, खुद मत करना। अब लास्ट वाला कॉम्बिनेशन है बहुत ही important for greying of hairs. ये इसमें है तीन medicines, white chestnut, walnut and rescue remedy. Chestnut का ऐसा है कि कोई विचार अगर उनके दिमाग में आ जाता है तो वो दिमाग में घूमते ही रहता है, वो निकलने का नाम ही नहीं लेता है, कंटिन्यू घूमते रहता है चौबीसों घंटा, उनको नींद भी नहीं आती उसके वजह से, और बॉडी का जो एक बेसिक टेम्परेचर होता है वो भी बढ़ जाता है। तो ये विचार नहीं आने से, स्ट्रेस बढ़ने से बाल वाइट होना चालू हो जाते हैं। दूसरा मेडिसिन है वॉलनट। वॉलनट परिस्थितियों को एडजस्ट करने के लिए आपको मदद करता है, प्लस आपके ग्रेइंग ऑफ हेयर्स अगर हेरेडिटरी है तो वो कंट्रोल करने में आपकी मदद करेगा। और थर्ड मेडिसिन है Rescue remedy. Rescue remedy आप सबको मालूम है, it relieves unnecessary stress, stress को कम करता है और बॉडी को एकदम कूल रखता है, एकदम अच्छे से मस्त स्ट्रेस फ्री। तो आप सिर्फ बालों के लिए नहीं, Rescue remedy आप वैसे भी यूज़ कर सकते हो।
आपके मन की शांति के लिए। अगर मन की शांति रहती है, कोई हरी वरी करी नहीं रहती है, तो आपके बाल वाइट होंगे ही नहीं, ये गारंटेड है। तो साथियों, फ्रेंड्स, मन को शांत रखिए, योगा करिए, मेडिटेशन करिए, अच्छा खाना खाइए और बालों को भी काला रखिए। सो ये थी चार कॉम्बिनेशंस। अगले कॉम्बिनेशंस के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। तब।